कि मेरो चनल पर सभी को रादे रादे आज मैं आपको एक पुरानी जिंस है एक पिठ्टू बैक बनाना बताती हूं देखो यह मैंने पुरानी जिंस लेए यह फट गी थी तो कपड़ा अच्छा इसका मोटा कपड़ा अच्छा बैक बनेगा इसलिए मैंने यह दोनु इसको दोनों बाजू इसकी खोल लेगा है काठने जोनु बाजू कट करके मैं आर इसको थोड़ा सा इसको खोल लोगी कि यहां से हम इसकी शिलाई खोलेंगे तो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा वह भी निकल जाएगा और हमारा एक बैक की चोड़ाई हो जाएगी इसमें थोड़ा ज़्यादा देखो इसमें एक देड़ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा निकलता है ऐसे तोड़ी मेहनत होती है लेकिन खोलका अच्छा बन जाता है तो इसको मैं शिलाई खोल लूंगे अब देखो यह मैंने बाजो कोल करने बीच में जो लाइनिंग आई है यह बाजो की शिलाई खोले वही है और इसमें मैंने चारु तरफ से इसमें फॉम डाल दिया और इसके सा आड़ा कर दिया अब यह मैंने फोकिट बनाई है यह पोकिट बना दी इसमें लगा दी एक पोकिट के लिये मैंने यह एक्स्ट्रा कपड़ा ली लिया है तो हमारी दोपोखे वह जिए इसको ऐसे चारु तरफ से शिलाई लगा देऊ मोड़ मोड़के नैं यह चारु डिलाई कर दिये इस यह पोकेट है में बैग में जवेंट करोंगे दो पोकेट होगी एक ही पोकेट यह और एक जॉफी लगाएंगे तो भार से हो जाएगे इन इस पर मैं निशान लगाँगी और इसको जोई इन कर दूम पोकेट का कि यह अशिए यह एक पोखिट होगी बेग के भार अब यह बैल्ट है इसको मैं यह बैल्ट इस द्वाइट कर लें अब पोखिट यह लगाएंगे पट्टी तो इसके नाप से मैंने यह पट्टी कट करी है अब यह यहां से मैं इसको दोनु तरफ से इंचे को इसाब से मैं इसको कट कर लोगी आप यहां तक लगाऊंगी आपकी मर्जे आप चैन और बड़ी चोटी जैसे करनी चाहूँ वैसे मैंने यह 9 इंच कपड़ा 9 इंच की पट्टिया कट कर दोगी दो इन्हों 9 इंच यह द अब इसको भी मैं बीच सेंटर से फोल्ड कर लोगी और बीच में कटिंग दे दूँ इसके ऐसे कि जैस का कपड़ा मोट्टा है ना पर फोम बे मोटी हो इसले तोड़ा जाड़ी बन गए यह देख यह मैंने कट कर लिया यह मैंने चैन लई है तो दोनों तरफ से इसमें चैन अटेच कर दूँ में और फिनीशिंग भी कर दूँग पट्टी अंदर से ऐसे लगा यह पट्टी भी लगा दिये और अगर दरसा विर्कला फिनीशियंग हो घिये अब यह देख इस पे नोनों इंच का पट्टी कट करीए यह पट्टी इस पे ज्वाइंट करें ड्याइक देख डूनों तरफ से यहां से बी और यह कपडा में लेकर इसमें फिनीशिंग दे दों तेट साथ साथ पाई पीन भी लगा दें फिर आपको दिखती हूं यह मैंने लगा दी प्रणी सिंकी पट्टी भी लगा दिए इस पे लगा दे हैं अभी आम यह बैग लेने कि यह बैग में पिछ वाले में मैंने इपोके दाल दे पिछ बैग तरफ अब यह बैल्ट यह बद्द्ध यह मैंने जो मेरा पुराना बैग था उसमें अच्छी थी नहीं है बैग खराब हो गए था तो इसकी में यह इसमें जोइंट करूंगी आपके पास आपने बनाने आपके पास हो तो आप भी लगा सकता है नहीं तो अपनी कपड़ागी बना सकते हैं मेरे पास यह रखी थी अच्छी वद्द्ध थी तो इसलिए मैंने यही अटेच कर दी इसमें कि यहां से मैं इसमें शिलाई लगा के अटेच कर देंगे और उपर से भी यह देख मोना टेच कर दी पर से भी और यहां से भी दोनों अबये मैं को इसको वीच सेंटलीने बेक गर यह विच दोनों में वीच से इसको श्रागाली मैं से और करीके पर गर गए अब यह पत्री है यह इसमें भी सेंट्र इसका भी सेंट्र लेंगी कि यहां से इसमें भी निसान लगा लेंगे और फिर हम इसको जोइंट कर देंगे इसका भी चलिपके यहां से बीच लिया और हम चार तरफ इसको ऐसे घुमा देंगे तो यह मेरे पट्टी बिल्कुल बराबर बैठी है यह एकदम और यहां से भी इस तरफ से भी देखू तो यह पट्टी में यह देखू चार तरफ बरबर बैठी इसके यह शिलाई लगांगे और दूसरा बैग पर भी ऐसे अटेच कर दो इस पर भी ऐसे लगागे यह देखू यह मैं अटेच कर दिया है कि दोनों तरफ यह निचा का बार वेश रहेगा इसका तो इसकी हम लंबाई चोड़ाई लेके और एक पट्टी कट करके और इसको पर में जोइंट कर दूँगे तेरा इंच है इसकी 6 इंच चोड़ाई है इसकी अब तेरा इंच इसकी लंबाई है तो यह पट्टी लेके मैं इसमें फोम लगागे और इसकी विशिलाई कर दूँगे साड़े पांच इंच इसमें निचे लगा दूँगे इसका ऐसे जोइंट कर दूँगे इसमें फोम लगाके ना और यह फिनिशिंग कर दूँगे की पट्टी से यह डाई यह некотор देख सिर के आइंडर अब कि यह बेक सिल्के मेरा इड़ी ओ गया है कि पट्टे में थे लगा दिए और इस streamlined दे दिए पूर तरफ से पाई पिल लगा दिये में अंदर से पूरा में अभी हम इसको खोलके सिधा करांगे अंदर आले पोकेट यह देखो एवने सिधा कर दिया देखो एपोकेट एक होगे हमारी अंदर से आप कितनी विश में बुक बरलो कहीं आए-जानी में सामान भरलो कफी बड़ा बैक बन गया है मेरा एक जींस में एक पोकिटट होगी और एक ए अंधर से दो पोकिट होगी एक अंदर पोकिट होगी應該 थी नहीं एंध descon इसमें कितना अच्छा ऐसे बैग बनगा आपको आज कर वीडियो पसंद आओ तो शेर लाइक जरूर करने थेंक यू प्रेंट यू